हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में ज्ञान बिंदु GS Accademy का bihar police special INDIAN_HISTORY का पार्ट टू देखने वाले हैं। पार्ट वन में एंशिएंट हिस्ट्री से संबंधित, प्राचीन भारत से संबंधित 120 प्रश्न को हमने कंप्लीट करवाया ही था। आज हम लोग इस वीडियो में एंशिएंट हिस्ट्री का ही पार्ट टू देखने वाले हैं, क्योंकि इसमें टोटल प्रश्न चार सौ चौंतीस दिए गए हैं। पार्ट बाय पार्ट इसे हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न से। एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न दिया गया है, पांचाल महाजनपद जिसकी राजधानी अहिछंद्र या काम्पिल्य था, वर्तमान के किस क्षेत्र में अवस्थित था? बताइएगा। पांचाल महाजनपद जिसकी राजधानी राजधानी अहिछंद या काम्पिल्य था, वर्तमान के किस क्षेत्र में अवस्थित था? इसका राइट आंसर दिया गया option number A, Bareilly, Badaun, Uttar Pradesh. Question number एक सौ बाईस, दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद कौन था? दक्षिण भारत में स्थित एकमात्र महाजनपद यह हो जाएगा अस्मक, अस्मक, अस्मक का पोटला। निम्नलिखित में से बिहार में कौन कौन महाजनपद अवस्थित थे? तीन महाजनपद कहाँ थे? तो बिहार में कौन कौन सा महाजनपद हो जाएगा? अंग, मगध और वज्जी। अंग, मगध और वज्जी। वज्जी वैशाली वाला क्षेत्र, मगध गया से पटना वाला क्षेत्र और अंग जो हो जाएगा मुंगेर भागलपुर का क्षेत्र। कौन सा महाजनपद वर्तमान के पाकिस्तान में अवस्थित है? कौन सा महाजनपद वर्तमान के पाकिस्तान में अवस्थित है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गांधार। गांधार की राजधानी कहाँ थी? तो तक्षशिला। गांधार की राजधानी कहाँ थी? तक्षशिला। क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस, जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर थे, उन्हीं का क्वेश्चन दिया है, उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन सही दिए गए हैं। चलिए देखते हैं। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। जी बिल्कुल। इनके पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रिक कुल के सरदार थे तथा माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। महावीर की पुत्री का नाम अनोजा तथा पत्नी का नाम यशोदा था। इन्होंने तीस वर्ष की आयु में माता पिता तथा बड़े भाई नंदीवर्धन की आज्ञा से संन्यास स्वीकारा था। यह सही दिया गया है। महावीर ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया था? महावीर ने अपना उपदेश जो दिया था यह प्राकृत भाषा में, अर्ध मागधी भाषा में। महावीर स्वामी के भिक्षुणी संघ के प्रधान कौन थी? महावीर स्वामी के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? इसका right answer option number C हो जाएगा, Chandana. Chandana option number C दिया गया है। निम्नलिखित में से जैन धर्म में पंच महाव्रत कौन नहीं था? निम्नलिखित में से जैन धर्म में पंच महाव्रत कौन नहीं था? क्या नहीं था होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सम्यक कर्मांत, जबकि असत्य, सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य यह सब था। जैन धर्म से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं?
इसका राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी कथन सही दिए गए हैं। देखते हैं, जैन धर्म में आत्मा की मान्यता है? हाँ है। जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है? नहीं है। महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे? जी हाँ। जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों को शाख दर्शन से ग्रहण किया था। महावीर ने अपने अनुयायियों को ग्यारह गजधरों में विभाजित किया था। क्वेश्चन नंबर 130, निम्नलिखित में से कौन राजा था जो जैन धर्म को नहीं मानता था? कौन राजा था जो जैन धर्म को नहीं मानता था? इसका right answer option number D, Harshavardhana और राज्यवर्धन। हर्षवर्धन और राज्यवर्धन। हर्षवर्धन बौद्ध धर्म को मानता था। खजुराहो के जैन मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? यहाँ पे एक मिनट रुक जाइएगा। उदयन, चंद्रगुप्त मौर्य, वंद राजा, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष, चंदेल शासक, यह सब जैन धर्म को मानता था। खजुराहो के जैन मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? खजुराहो का जैन मंदिर का निर्माण किसके द्वारा? या चंदेल शासकों के द्वारा, एमपी में है। ये बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। जैन तीर्थंकरों की जीवनी कल्पसूत्र में संग्रहित है, इसकी रचना किसने की थी? कल्पसूत्र की रचना किसने की थी? तो इसकी रचना की थी वीरभद्र ने। कल्पसूत्र की रचना किसने की थी? इसका राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर, इसका right answer option number C होना चाहिए, भद्रबाहु। कल्पसूत्र की रचना किसने की? तो भद्रबाहु। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। मथुरा काल का संबंध किस धर्म से है? मथुरा काल का संबंध, मथुरा काल का संबंध किस धर्म से है? जैन धर्म से। दसवीं शताब्दी में बाहुबली की मूर्ति का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? दसवीं शताब्दी में बाहुबली गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन हो जाएगा ए, गंग वंश के मंत्री Chamund. Option number A. Question number 135, Baahubali की मूर्ति वहीं स्थित है जहां चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना विधि से देह त्याग किया था, वह स्थान कौन सा है? बाहुबली की मूर्ति वहीं स्थित है जहां चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना विधि से देह त्याग किया था, वह स्थान कहाँ है? यह है श्रवणबेलगोला में, ऑप्शन नंबर बी। महावीर स्वामी का निर्माण मृत्यु पावापुरी किस वर्ष हुआ था? महावीर स्वामी का जो निर्माण हुआ था, मृत्यु जो हुआ था, यह पावापुरी राजगीर में हुआ था, यह किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। इसमें बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर दिया गया है। श्रवणबेलगोला स्थित बाहुबली की प्रतिमा किस मुद्रा में अवस्थित है? श्रवणबेलगोला स्थित बाहुबली गोमतेश्वर की प्रतिमा किस मुद्रा में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है कायोत्सर्ग मुद्रा में, कायोत्सर्ग मुद्रा में। बाहुबली मूर्ति की कायोत्सर्ग मुद्रा से संबंधित गलत कथन पर विचार कीजिए। बाहुबली मूर्ति की कायोत्सर्ग मुद्रा से संबंधित गलत कथन पर विचार करिए। ऑप्शन नंबर डी जो है यह गलत दिया गया, बाकी सही वाले को देखते हैं। महावीर की मूर्ति तपस्या में है और पाँव में सांप लपेटे हुए हैं। इस मुद्रा में महावीर अपने आसपास के मुद्रा से अनभिज्ञ है तथा चींटियों ने अपना घरौंदा बना लिया है। मूर्ति 18 मीटर इंच है, 18 अठारह मीटर है तथा एक ही चट्टान को काटकर निर्मित की गई है। इस मुद्रा के उद्भवकर्ता स्वयं महावीर स्वामी थे। यह गलत है। ऑप्शन नंबर डी जो है गलत दिया गया है। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर दिया गया है, बताइएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। एक दो तीन चार है जो सही दिया गया, जबकि पांच जो है यह गलत दिया गया है। देखते हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। जी बिल्कुल। इनके पिता शुद्धोधन शाक्य कुल के प्रमुख थे, ये भी सही है। इनके माता माया देवी का देहावसान जन्म के सातवें दिन हो गया था। बुद्ध का पालन पोषण मौसी प्रजापति गौतमी ने किया था। इनकी शादी सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा से हुआ और इनके बचपन का नाम राहुल था। इनके बचपन का नाम राहुल था। इनके बचपन का नाम नहीं, इनके बेटे का नाम क्या था? राहुल था। यह होना चाहिए था, बेटे का नाम राहुल था। यह सही है, लेकिन आपके मिस्टेक हो गया होगा। बेटे का नाम राहुल था। बुद्ध के विचारों का संकलन को अमेरिका ने अपने संविधान में स्थान दिया है, यह गलत है। नेक्स्ट है, कपिलवस्तु की सैर पर निकले बुद्ध ने किसको नहीं देखा जो उनके सांसारिक त्याग में सहयोगी सिद्ध हुआ? बूढ़ा व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, एक सब, यह सबको देखा ही था। आगे बढ़ते हैं। एक सन्यासी को देखा था, जबकि राजनर्तकी का नृत्य नहीं देखा था। राजनर्तकी का नृत्य नहीं देखा था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सांख्य दर्शन के गुरु कौन थे जो सिद्धार्थ के प्रथम गुरु बने? सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? सांख्य दर्शन के गुरु कौन थे और सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो कपिल मुनि। सांख्य दर्शन के प्रतिपादक कपिल मुनि थे। और यहाँ पे है सांख्य दर्शन के गुरु कौन थे जो सिद्धार्थ के प्रथम गुरु बने? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Alara Kalam. Alara Kalam. Uruvela में सिद्धार्थ को पांच साधक मिले, निम्न में से कौन नहीं था? उरुवेला में सिद्धार्थ को पांच साधक मिले, निम्न में से कौन नहीं था? बताइएगा। बप्पा, भादिया, महानामा, असागी, कौंडिन्य यह तो था ही, जबकि गंगटोक नहीं था। ऑप्शन नंबर डी। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा जाता है? महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है, या फिर धर्मचक्र परिवर्तन, या फिर आपादमस्तक प्रथम उद्घोष। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया था? बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया था? ऑप्शन नंबर सी, श्रावस्ती में। बुद्ध की देहावसान किस वर्ष हुई थी? बताइएगा, बुद्ध की देहावसान किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन नंबर सी, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। ऑप्शन नंबर सी, महापरिनिर्वाण।
महाभिनिष्क्रमण, महापरिभ्रमण या फिर महाउद्घोष। इसका राइट आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर बी महाभिनिष्क्रमण। ये गलत मेरे को लग रहा है, इसका जो राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, क्योंकि बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, ना कि बी होगा। नेक्स्ट है, बुद्ध के जन्म और मृत्यु की तिथि का चीनी परंपरा में किस अभिलेख के आधार पर निश्चित किया गया था? बुद्ध के जन्म और मृत्यु की तिथि का चीनी परंपरा में किस अभिलेख के आधार पर निश्चित किया गया था? ऑप्शन नंबर बी भीतरी अभिलेख, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। गलत सुमेल को छाटिए। पुस्तक और विषय दिया गया है। सूत पिटक रचना किसने किया था? तो आनंद ने। विनय पिटक रचना उपाली ने। और विनय पिटक में किस चीज का चर्चा किया गया है बताइएगा? तो संघ के नियमों का संग्रहण, थेरी गाथा बौद्ध धर्म के आध्यात्मिक विचार, यह भी सही है। थेरी गाथा बौद्ध धर्म के आध्यात्मिक विचार, ऑप्शन नंबर बी है जो गलत दिया गया। सूत्र पिटक में बुद्ध के धार्मिक सिद्धांत, यह सही है। अभिधम्म पिटक में सूत्र पिटक के वर्णित सिद्धांतों के सुव्यवस्थित अनुशीलन, यह सही है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 149, पाली त्रिपिटकों की प्रथम शताब्दी में किसके देखरेख में सर्वप्रथम लिपिबद्ध किया गया? पाली त्रिपिटकों की प्रथम शताब्दी में किसके देखरेख में सर्वप्रथम लिपिबद्ध किया गया? वतगामिनी, ऑप्शन नंबर ए, वतगामिनी के नेतृत्व में। बुद्ध के दूसरे गुरु कौन थे जिसने बुद्ध को योग पर शिक्षा दिया था? बुद्ध के दूसरे गुरु कौन थे जिसने बुद्ध को योग पर शिक्षा दिया था? ऑप्शन देख लीजिए, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रुद्रक्राम पुत्र, रुद्रक राम पुत्र, रुद्रक राम पुत्र। बौद्ध धर्म का त्रिरत्न कौन नहीं है? बुद्ध धर्म संघ, जबकि नियम नहीं है। Option number B, option number B बिल्कुल राइट आंसर है। बौद्ध धर्म से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन सही दिए गए हैं? देखते हैं। बौद्ध धर्म में प्रवेश को उपसंपदा कहा जाता है। बौद्ध संघ में प्रवेश को उपसंपदा कहा जाता है, सही है। बौद्ध संघ में सम्मिलित सम्मिलन की शामिल होने की न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष थी, यह भी सही है। बौद्ध धर्म मूलतः अनीश्वरवादी है, इसमें आत्मा की परिकल्पना नहीं है, नहीं है, यह सही है। बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता नहीं है, यह गलत है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक दो तीन जो है सही है, जबकि चार जो है गलत दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। बौद्ध संगीति से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा?
इसका जो राइट आंसर दिया गया है एक सौ तिरपन नंबर का ऑप्शन नंबर सी, सभी कथन सही दिए गए हैं। प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगीर में अजातशत्रु के शासनकाल में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष महाकश्यप थे, यह सही है। महाकश्यप थे, यह सही है। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में कालाशोक के शासनकाल में वैशाली में संपन्न हुआ था, जिसकी अध्यक्षता सावरकामी ने किया था, सावकमीर ने किया था, यह भी सही है। तृतीय बौद्ध संगीति ढाई सौ ईसा पूर्व में, कहीं कहीं दो सौ पचपन ईसा पूर्व भी दिया रहता है, दो सौ पचपन ईसा पूर्व, ईसा पूर्व होना चाहिए, दो सौ पचपन ईसा पूर्व में मोगली पुतिस की अध्यक्षता में अशोक के शासनकाल में हुआ, कहाँ हुआ? पाटलिपुत्र में, यह भी सही है। चतुर्थ बौद्ध संगीति अंठानवे ईस्वी में कुंडलवन में वसुमित्र और अश्वघोष की अध्यक्षता में कनिष्क के शासनकाल में संपन्न हुआ था, यह भी सही है। अश्वघोष हालांकि उपाध्यक्ष था। बौद्ध धर्म बंटकर दो भागों में हीनयान और महायान में विभाजित हो गया था। किस बौद्ध संगीति में? चतुर्थ बौद्ध संगीति में, ऑप्शन नंबर डी। बोधिसत्व बौद्ध धर्म के विभाजित किस शाखा का आदर्श है? बोधिसत्व बौद्ध धर्म के विभाजित किस शाखा का आदर्श है? हीनयान का। जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण प्राप्त करता है उसे हीनयान में क्या कहा गया है? जो व्यक्ति अपनी साधना से निर्वाण प्राप्त करता है उसे हीनयान में क्या कहा गया है? उसे कहा गया अहर्थ। क्या? अहर्थ, ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति तथा निर्वाण तीनों एक ही दिन हुआ था, इसको बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति, निर्वाण तीनों एक ही दिन हुआ था, इसको बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? बुद्ध पूर्णिमा। निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है? किस सिद्धांत पर बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है? ऑप्शन नंबर सी, अनीश्वरवाद। इसमें कुछ क्वेश्चन आप लोग को गलत भी दिया हुआ मिलेगा, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन में एक आध क्वेश्चन तो लाजमी है कि गलत तो रहेगा ही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो मुझे याद रहेगा मैं आप लोगों को बताते चलूँगी, और आप लोग का भी कर्तव्य बनता है, कोई क्वेश्चन में डाउट होता है, मिस्टेक होता है तो आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं। गलत सुमेल का चयन कीजिए। मठ और स्थान दिया गया है, टाम्बो मठ, तबो स्पीति मठ, नामग्याल मठ धर्मशाला हिमाचल प्रदेश, थिंगसे मठ लद्दाख, सासुर मठ देहरादून। ऑप्शन नंबर डी जो है यह गलत है। निम्नलिखित में से गलत सुमेल को छाटिए। मठ दिया गया, स्थान दिया गया है। हेमिस मठ कहाँ है? तो यह लद्दाख में है। सासुर मठ लाहौल स्पीति, मिड्रालिंग मठ गंगटोक, मिड्रालिंग मठ गंगटोक यह गलत है, गलत है। बोधि मंडा मठ बोधगया। नेक्स्ट है, मिड्रालिंग मठ देहरादून में स्थित है, यह गंगटोक में नहीं है, कहाँ है? मिड्रालिंग मठ जो है यह देहरादून में स्थित है। जो नाम, तो नाम डार्लिंग कहाँ अवस्थित है?
मिड्रालिंग मठ देहरादून में स्थित है। तो नाम डॉर्लिंग कहाँ अवस्थित है? मैसूर में, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है। रूमटेक मठ कहाँ स्थित है? रूमटेक मठ कहाँ स्थित है? गंगटोक में, ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। ऋग्वेद में शिव के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है? ऋग्वेद में शिव के लिए कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है? रुद्र। अथर्ववेद में शिव को किस नाम से नहीं लिखा गया है? अथर्ववेद में शिव को किस नाम से नहीं लिखा गया है? महाकाल, जबकि भव पशुपति, सर्व पशुपति यह सब। लिंग पूजा का सर्वप्रथम प्रमाण कहाँ प्राप्त होता है? लिंग पूजा का सर्वप्रथम प्रमाण कहाँ प्राप्त होता है? तो यह प्राप्त होता है मत्स्य पुराण। रुद्र के पत्नी के रूप में पार्वती का नाम किस पुस्तक में प्राप्त होता है? रुद्र के पत्नी के रूप में पार्वती का नाम किस पुस्तक में प्राप्त होता है? बताइएगा। एक सौ छियासठ नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शतपथ ब्राह्मण दिया गया है। वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है, निम्न में से कौन नहीं है? शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है, निम्न में से कौन सा नहीं दिया गया है? कपाली, कालामुख, पशुपत, लिंगायत समुदाय है, जबकि लकुली सवादी नहीं है। कपालिक संप्रदाय के प्रमुख शैव थे, इस संप्रदाय का प्रमुख स्थान कौन था? कपालिक संप्रदाय के प्रमुख शैव थे, इस संप्रदाय के प्रमुख स्थान कौन था? Option number A Srishail. Question थोड़ा न्यू ही देखने को मिल रहा है, आजकल कंपटीशन हार्ड हो रहा है तो हम लोग को भी हार्ड तरीके से तैयारी करना पड़ेगा। लिंगायत संप्रदाय जो दक्षिण भारत में प्रचलित है, इसका एक अन्य नाम क्या है? लिंगायत संप्रदाय का अन्य नाम क्या है? जंगम, ऑप्शन नंबर बी। शून्य संपादने निम्नलिखित में से किस संप्रदाय का ग्रंथ है? शून्य संपादने निम्नलिखित में से किस संप्रदाय का ग्रंथ है? लिंगायत संप्रदाय का। लिंगायत संप्रदाय जिसके प्रवर्तक अलभ प्रभु थे, इसको वीर शिवी वीर शिव संप्रदाय भी कहा जाता है, माफ करिएगा वीर शिव संप्रदाय भी कहा जाता है। इसके प्रमुख शिष्य कौन थे? वासव थे, वासव। दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्र नाथ ने किस संप्रदाय की रचना की थी? दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्र नाथ ने किस संप्रदाय की रचना की थी? ऑप्शन नंबर सी, नाथ संप्रदाय। मत्स्येंद्र नाथ ने नाथ संप्रदाय की स्थापना की थी। एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? राष्ट्रकूट शासकों ने। एलोरा का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों ने। तंजावुर का प्रसिद्ध राज राजेश्वर शैव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, किसने करवाया था? राजराज प्रथम ने। किस शासकों के शासनकाल के मुद्राओं पर शिव एवं नंदी की मूर्ति का अंकन एक साथ प्राप्त होता है? कुषाण। वैष्णव धर्म की प्रारंभिक जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? वैष्णव धर्म की प्रारंभिक जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? उपनिषद से, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, वैष्णव धर्म के प्रवर्तक कृष्ण थे, जिनका निवास स्थान मथुरा था, ये किस कबीले से थे?
वृषण कबीला, ऑप्शन नंबर बी वृषण कबीला। श्री कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस उपनिषद से प्राप्त होता है? छंदोग्य उपनिषद से। कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख छंदोग्य उपनिषद से प्राप्त होता है। विष्णु के दस अवतारों का वर्णन किस पुराण में प्राप्त होता है? विष्णु के दस अवतारों का वर्णन किस पुराण में प्राप्त होता है? मत्स्य पुराण। भगवान विष्णु के सुदर्शन चक्र में कितनी तिलियां हैं? छह। ऑप्शन नंबर बी छह। गलत सुमेल का चयन कीजिए। प्रमुख संप्रदाय मत दिया गया है। वैष्णव संप्रदाय विशिष्टाद्वैत या रामानुज, रुद्र संप्रदाय सुधाद्वैतवाद बल्लभाचार्य, सनक संप्रदाय द्वैताद्वैतवाद निम्बार्काचार्य, ब्रह्म संप्रदाय ब्रह्म संप्रदाय द्वैत वाल्मीकि, यह गलत है। द्वैत संप्रदाय जो दिया था द्वैत संप्रदाय माधवाचार्य ने, माधवाचार्य ने। ऑप्शन नंबर डी जो है यह गलत दिया गया है। निम्नलिखित में से गलत सुमेल का चयन कीजिए। प्रमुख संप्रदाय संस्थापक दिए गए हैं। परमार्थ रामदास, बरकरी नामदेव, श्री वैष्णव रामानुज, राम भक्त रामानंद। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यह गलत दिया गया है। अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? राजा सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा। राजा सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा। इस्लाम धर्म से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन हैं जो सही दिए गए हैं? एक मिनट पहले इसका आंसर मैं देख लूं। इसका राइट आंसर दिया गया ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त में सभी कथन है जो सही दिए गए हैं। चलिए अब देखते हैं। इस्लाम धर्म के संस्थापक हजरत मोहम्मद थे। जी बिल्कुल। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म 570 ईस्वी में मक्का के प्रमुख कबीला कुरैश में हुआ था। जी बिल्कुल। पिता अब्दुल्ला, माता अमीना के मृत्यु के पश्चात परवरिश चाचा अबू तालिब ने किया था। हजरत मोहम्मद हजरत मोहम्मद को ज्ञान की प्राप्ति 610 ईस्वी में हीरा नामक गुफा में हुआ था। 622 में 622 में 24 सितंबर को पैगंबर मोहम्मद ने मक्का से मदीना की यात्रा की थी। इस्लाम के इसे हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। यह भी सही है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। मोहम्मद साहब की मृत्यु कब हुई थी? मोहम्मद साहब की मृत्यु हुई थी 8 जून 633 ईस्वी में। 8 जून 633 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। पैगंबर मोहम्मद साहब के जीवन चरित्र किसने लिखा था? पैगंबर मोहम्मद साहब की जीवनी किसने लिखा था? इब्न इसाक ने। भारत में अरबों के जरिए इस्लाम का आगमन किस वर्ष हुआ था? 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा। भारत में मक्का पश्चिम की तरफ पड़ता है, यह दिशा क्या कहा जाता है? भारत में मक्का पश्चिम की तरफ पड़ता है, यह दिशा क्या कहा जाता है? किबला कहा जाता है, किबला। पैगंबर साहब के पश्चात उनके उत्तराधिकारी खलीफा कहलाए। खलीफा पद की समाप्ति मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने किस वर्ष किया था?
किस वर्ष? तो यह उन्नीस सौ चौबीस में। ईसाई धर्म के संस्थापक ईसा मसीह के जीवन से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। ईसा मसीह से संबंधित इसका राइट आंसर दिया गया, चलिए देखते हैं। ईसा मसीह का जन्म जेरूसलम के निकट बेथलेहम नामक स्थान पर हुआ था। इनके माता का नाम मैरी और पिता का नाम जोसेफ था, यह सही है। ईसा मसीह के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। ईसा मसीह के दो शिष्य पीटर एवं एंड्रूस थे। ईसा मसीह को तैंतीस ईस्वी में सूली पर चढ़ाया था रोमन गवर्नर प्रेटियस ने। ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ बाइबिल है एवं पवित्र चिन्ह क्रॉस है। इसका right answer option number C हो जाएगा। उपरोक्त में से सभी कथन सही दिए गए हैं। मगध साम्राज्य से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। मगध साम्राज्य से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं। सबसे प्राचीन वंश का संस्थापक जरासंध का पिता बृहद्रथ था, जी बिल्कुल। बृहद्रथ के समय मगध की राजधानी गिरिव्रज थी, ये भी सही है। हर एक वंश का संस्थापक बिंबिसार मगध की गद्दी पर पाँच सौ चौवालीस ईस्वी में बैठा, यह सही है। बिंबिसार प्रथम भारतीय राजा था जिसने भारत में लोकतंत्र को बढ़ावा दिया, यह गलत है। ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन है जो सही है, जबकि चार है जो गलत है। ऑप्शन नंबर बी। हर एक वंश का संस्थापक बिंबिसार से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। हर एक वंश का संस्थापक बिंबिसार से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। इसका राइट आंसर दिया गया है ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन है जो सही दिया गया, जबकि चार है जो गलत दिया गया है। बिंबिसार ने ब्रह्मदत्त को हराकर अंग राज को अपने राज में सम्मिलित कर लिया था। महाबुद्ध की सेवा हेतु बिंबिसार ने ही राजवैद्य जीवक को भेजा था। बिंबिसार ने राजगृह का निर्माण कर उसको अपना राजधानी बनाया था। बिंबिसार ने मगध पर कुल तिरपन वर्ष शासन किया था, यह गलत है। ऑप्शन नंबर डी। बिंबिसार की वैवाहिक संबंधों से संबंधित गलत सुमेल को छांटिए। प्रसेनजित की बहन महाकौशला, वैशाली की चेटक की पुत्री चेलना, भद्र देश की राजकुमारी कुमारी क्षेमा, अंग की राजकुमारी चंदना, यह गलत है। ऑप्शन नंबर डी है जो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिंबिसार के पुत्र अजातशत्रु के द्वारा किस वर्ष अपने पिता की हत्या कर दी गई थी? अब हम लोग महाजनपद में एंट्री कर चुके हैं और खास करके मगध पे। बिंबिसार के पुत्र अजातशत्रु के द्वारा किस वर्ष अपने पिता की हत्या कर दी गई थी? ऑप्शन नंबर बी दिया गया चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व। अजातशत्रु ने संबंधित अजातशत्रु से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। इसने अपने पिता की हत्या कर चार सौ तिरानवे ईस्वी पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। जी बिल्कुल ये सही है। आगे देखते हैं। अजातशत्रु का उपनाम कुनिक था तथा यह जैन धर्म का अनुयायी था, यह भी सही है। हालांकि स्टार्टिंग में बौद्ध फिर लास्ट में जैन। अजातशत्रु के प्रभावशाली मंत्री वस्कार था, इसी के सहायता से इसने वैशाली विजय किया था।
अजातशत्रु के प्रभावशाली मंत्री जवस्कार थे, इसके सहायता से वैशाली विजय किया था, यह सही है। चार सौ बासठ ईस्वी में अजातशत्रु के पुत्र उदय ने इसकी हत्या की थी, यह भी सही है। इसका जो राइट आंसर दिया गया है ना, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है, जो कि मेरे ख्याल से गलत लग रहा है। आप लोग बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। मेरे को लग रहा है कि इसका राइट आंसर होना चाहिए option number C, option number C, क्योंकि अजातशत्रु के प्रभावशाली मंत्री वस्कार था, इसी के सहायता से वैशाली को विजय प्राप्त किया था, मुझे पता है। चार सौ बासठ ईसा पूर्व में अजातशत्रु के पुत्र उदय ने इसकी हत्या की थी, यह भी सही दिया गया है। इसका right answer option number C होना चाहिए, ना कि बी होना चाहिए। एक सौ पंचानवे का हम बी ही दिया गया है। हर एक वंश का अंतिम शासक कौन था? नागदशक। कौन था? नागदशक। हर एक वंश के अंतिम राजा नागदशक की हत्या उसके मंत्री शिशुनाग ने किया था। इसने शिशुनाग वंश की स्थापना के पश्चात अपनी राजधानी पाटलिपुत्र के स्थान पर कहाँ परिवर्तित कर दिया था? वैशाली में। ऑप्शन नंबर बी। शिशुनाग वंश का अंतिम शासक कौन था? नंदीवर्धन। नंदीवर्धन। नंद वंश का संस्थापक महापद्मानंद था, इसकी अंतिम शासक कौन था? घनानंद। बस यही याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सिकंदर का समकालीन था? सिकंदर के समकालीन कौन था? घनानंद। घनानंद को युद्ध में पराजित कर किसने मौर्य वंश की स्थापना किया था? चंद्रगुप्त प्रथम ने, हाँ? चंद्रगुप्त मौर्य ने। Option number C, option number C बिल्कुल राइट आंसर होगा। सिकंदर से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। सिकंदर का जन्म तीन सौ छप्पन ईसा पूर्व में हुआ था। उसके पिता का नाम फिलिप था। फिलिप तीन सौ उनसठ ईस्वी पूर्व में मकदूनिया का शासक बना था। उसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दिया गया। फिलिप तीन सौ उनसठ ईसा पूर्व में मकदूनिया का शासक बना, ऐसा ही इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईसा पूर्व में कर दिया गया। सिकंदर ने भारत विजय का अभियान तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में प्रारंभ किया था। सिकंदर के सेनापति का नाम सेल्यूकस निकेटर था। लगभग सही सही दिया गया है। देखते हैं इसका राइट आंसर क्या दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, बिल्कुल सभी के सभी सही दिए गए हैं, मैंने सही कर दिया। Option number C. Question number दो सौ तीन, सिकंदर के जल सेनापति का नाम क्या था? बताइएगा। जल सेनापति निर्याकस। देखिए जल को नीर भी कहा जाता है, जल को क्या कहता है? नीर भी कहा जाता है। और नीर से याद रखिएगा, नीर से याद रखिएगा निर्याकस। जल सेनापति निर्याकस, थल सेनापति सेल्यूकस निकेटर। चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं? देखते हैं। जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा था, जी बिल्कुल। इसकी पहचान विलियम जेम्स ने की थी, विलियम जेम्स ने की थी। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म तीन सौ पैंतालीस ईसा पूर्व में हुआ था। घनानंद को हराने में चाणक्य ने चंद्रगुप्त की मदद किया था। चंद्रगुप्त मौर्य मगध की राजगद्दी पर तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में बैठा था। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म का अनुयायी था, यह गलत है।
ये भी तो सही है, चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का अनुयायी था। चंद्रगुप्त मौर्य मगध की राजधानी राजगद्दी पर 322 ईसा पूर्व में बैठा था, यह भी सही है। धनानंद को हराने में चाणक्य ने चंद्रगुप्त की मदद की थी, यह भी सही है। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 ईसा पूर्व में हुआ था। जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा था, इसकी पहचान विलियम जेम्स ने किया था। इसका जो राइट आंसर दिया गया है ना, ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, लेकिन गलत लग रहा है। क्यों? फाइव जो है गलत कैसे हो सकता है, आप ही लोग बताइए। चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना विधि के द्वारा श्रवणबेलगोला में अपना प्राण त्याग दिया था। तो संलेखना विधि किसमें अपनाया जाता है? जैन धर्म में। ये जैन धर्म का अनुयायी था। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए ना, ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। आप लोग भी देखिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने किस गुरु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने किस गुरु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी? भद्रबाहु से, ऑप्शन नंबर ए। देखिए यहाँ पे आ गया ना जैन धर्म, भद्रबाहु, गलत दिया गया था उसका आंसर। सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने किस वर्ष पराजित किया था? सेल्यूकस निकेटर को चंद्रगुप्त मौर्य ने किस वर्ष पराजित किया था? ऑप्शन नंबर बी 305 ईसा पूर्व में, सही है, 305 ईसा पूर्व में। सेल्यूकस निकेटर ने अपनी किस पुत्री की शादी चंद्रगुप्त मौर्य से किया था? सेल्यूकस निकेटर ने अपनी किस पुत्री की शादी चंद्रगुप्त मौर्य से किया था? ऑप्शन हो जाएगा सी, कार्नेलिया से। चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना विधि से श्रवणबेलगोला में अपना देह त्याग किस वर्ष किया था? देख सकते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी बिंदुसार दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र के गद्दी पर बैठा। इसको किस नाम से जाना जाता था? अमित्र घात के नाम से। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 210, बिंदुसार किस संप्रदाय का अनुयायी था? बिंदुसार किस संप्रदाय का अनुयायी था? यह अनुयायी था आजीवक, आजीवक बिल्कुल राइट आंसर। बिंदुसार को भद्रसार या फिर वारिसार किस पुराण में कहा गया है? यह कहा गया है वायु पुराण में, वायु पुराण में, ऑप्शन नंबर डी। आजीवक संप्रदाय की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? आजीवक संप्रदाय की स्थापना मखलीपुत्र गोसाल के द्वारा, बिल्कुल right answer option number B. Bindusara के किस राज क्षेत्र में विद्रोह हुआ जिसे दबाने के लिए पहले सुसीम और उसके बाद अशोक को भेजा गया था? तक्षशिला, बिल्कुल राइट आंसर तक्षशिला। एथीनियस के अनुसार सीरिया के किस शासक से बिंदुसार ने मदिरा, सूखे अंजीर तथा दार्शनिक की मांग की थी? हालांकि दार्शनिक नहीं दिया गया था। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी एंटियोकस प्रथम। बिंदुसार की सभा में 500 सदस्यों की एक मंत्री परिषद है जिसका प्रधान कौन होता था? बिंदुसार की सभा में 500 सदस्यों की एक मंत्री परिषद थी जिसका प्रधान कौन होता था?
Khalatak, option number C, option number C दिया गया है। मुझे इस क्वेश्चन के बारे में नहीं पता है, लेकिन याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी दिया गया है। अशोक से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन है जो सही दिए गए हैं। देखते हैं, दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में अशोक मगध साम्राज्य का शासक बना था, बिल्कुल सही है। दो सौ उनहत्तर में ही राजगद्दी पर बैठा था। राजगद्दी पर बैठने से पूर्व अवंती का राजपाल था, यह भी सही है। अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी था, सुभद्रांगी था। गुजरा, मास्की, नेतुर और उडे गुलम के अभिलेखों में अशोक का नाम अशोक मिलता है। जी हाँ, पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है। सभी के सभी लगभग सही दिए गए, इसका राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। उपरोक्त में सभी कथन है जो सही दिए गए। अशोक ने अपने राज्याभिषेक कितने वर्ष पश्चात कलिंग पर आक्रमण किया था? राज्याभिषेक तो हो गया था इसका दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में, और कलिंग पर आक्रमण किया था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। माइनस कर लीजिए, आठ वर्ष आएगा, तो आठ वर्ष पश्चात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, option number B. Question number दो सौ अठारह, शिलालेख का स्थान संबंधित राज शाहबाजगढ़ी। शाहबाजगढ़ी अभिलेख कहाँ है? तो पेशावर में है। शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा यह है जो पाकिस्तान में है। खरोष्ठी लिपि, लिपि में लिखी गई है, यह सही है। कालसी उत्तराखंड, यह भी सही है। धौली का जौगढ़ उड़ीसा, यह भी सही है। सोपारा उत्तर प्रदेश में नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक का अहरौरा शिलालेख किस राज्य से प्राप्त किया गया है? अहरौरा शिलालेख किस राज्य से प्राप्त किया गया है? क्वेश्चन बहुत अच्छी, अच्छा दिया गया है, एग्जाम लेवल का है, चाहे वो बिहार दरोगा, BPSC, इतने तक एग्जाम का यह बहुत ही अच्छे प्रश्न दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अहरौरा शिलालेख उत्तर प्रदेश। सूची वन को सूची दो के साथ मिलान करिए, शिलालेख और विषय दिए गए हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिलाते हैं। पहला अभिलेख, पहला शिलालेख में पशु बलि की निंदा की गई है। दूसरा शिलालेख में मनुष्य का पशु चिकित्सा व्यवस्था, मनुष्य का पशु चिकित्सा व्यवस्था। चौथा में भेरी घोष के स्थान पर धर्म घोष। पांचवा धर्म महामात्र की नियुक्ति, ऑप्शन नंबर ए। गलत सुमेल का चयन कीजिए। शिलालेख का स्थान संबंधित राज्य मानसेहरा हजारा पाकिस्तान, यह सही है। गिरनार गुजरात, यह भी सही है। भाबरू वैराट राजस्थान, यह भी सही है। एरगुडी मध्य प्रदेश में नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मास्की या गोवी मठ, ब्रह्मगिरी या सीतपुर यह शिलालेख किस राज्य में प्राप्त किया गया?
कर्नाटक में मास्की, गोवीमठ, ब्रह्मगिरी, सिद्धपुर यह सब शिलालेख कर्नाटक से प्राप्त किया गया है। गलत सुमेल का चयन कीजिए। अशोक के शिलालेख और विषय दिए गए हैं। तीसरा, राजकीय अधिकारियों के लिए आदेश। छठा में आत्मनियंत्रण की शिक्षा। सातवां आठवां शिलालेख में अशोक के तीर्थ तीर्थयात्रियों का उल्लेख। बारहवां में है धम्म की व्याख्या, यह गलत है। क्वेश्चन नंबर 224, अशोक के किस शिलालेख में धम्म की व्याख्या प्राप्त होती है? अशोक के किस शिलालेख में धम्म की व्याख्या प्राप्त होती है? नौवां में गलत सुमेल का चयन कीजिए। मौर्य प्रांत और राजधानी दिया गया है। उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला, कलिंग की राजधानी तोसली, दक्षिणापथ की स्वर्णगिरी, अवंती राष्ट्र का पाटलिपुत्र नहीं, प्राची का पाटलिपुत्र होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी जो है एक गलती दिया गया है। गलत सुमेल का चयन कीजिए। मंत्री पद के नाम मंत्रियों के कार्य दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी है जो गलत दिया गया है। दौवारिक राजकीय द्वारा रक्षक, समाहर्ता आर्य का संग्रहकर्ता, सन्निधाता राजकीय कोषाध्यक्ष। निम्नलिखित में से गलत सुमेल का चयन कीजिए। मंत्री पद के नाम, मंत्री के कार्य। ऑप्शन नंबर डी है जो गलत दिया गया है। पौर हो जाएगा नगर कोतवाल, प्रदेश कमिश्नर, व्यवहारिक प्रमुख न्यायाधीश। क्रमांतिक नामक मंत्री का मौर्य प्रशासन में क्या कार्य था? क्रमांतिक नामक क्रमांतिक नामक मंत्री का मौर्य प्रशासन में क्या कार्य था? उद्योग व कारखानों का अध्यक्ष। प्रशस्ता नामक मंत्री का मौर्य प्रशासन में क्या कार्य आवंटित था? कारागार अध्यक्ष। अशोक के शिलालेखों की खोज किस वर्ष पोदट्री फैनथेलर ने किया था? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1750 ईस्वी में। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और आगे हम लोग देखेंगे। आई होप यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर यह पसंद आया तो इसे लाइक कर देंगे, अगर नहीं पसंद आया तो अनलाइक भी कर सकते हैं। नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को क्लिक कर लेंगे और जहाँ तक हो सके आप लोग शेयर भी किया करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।